नमस्कार, पंचतंत्र की कहानियाँ सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पंचतंत्र के तीसरे भाग काकोलोक्यम से अगली कहानी बोलने वाली गुफा की यह है। किसी जंगल में एक शेर रहता था। एक बार वह दिन भर भटकता रहा। पूरे दिन उसे भोजन के लिए कोई शिकार नहीं मिल पाया। थक हार कर शाम को वह एक पेड़ के नीचे बैठ गया। सामने ही एक गुफा थी। उसने सोचा कि रात में कोई ना कोई जानवर इसमें अवश्य आएगा तो उसे मारकर ही आज मैं अपनी भूख शांत करूँगा। वह उसके अंदर जाकर बैठ गया। उस गुफा का मालिक एक सियार था। वह रात को अपनी गुफा पर लौटकर आया। चांदनी रात थी। उसने गुफा के अंदर जाते हुए शेर के पैरों के निशान देखे। उसने ध्यान से देखा कि गुफा से बाहर जाते हुए शेर के पैरों के निशान नहीं हैं। उसने अनुमान लगाया कि शेर अंदर तो गया है, परंतु बाहर नहीं आया है। इसका मतलब वह शेर उसकी गुफा के अंदर ही छिपकर बैठा हुआ है, क्योंकि गुफा से बाहर जाने का कोई और रास्ता तो था ही नहीं। चतुर सियार ने तुरंत एक उपाय सोचा और मानो जैसे वह रोजाना अपनी गुफा से बातें करता हो। उसने द्वार से आवाज़ लगाई, ओ मेरी गुफा, जब भी मैं बाहर से आता हूँ तुम मुझे बुलाती हो। मैं बाहर खड़ा हूँ और आज तुम चुप हो। क्या हुआ? बोलती क्यों नहीं? गुफा में बैठे हुए शेर ने सोचा, संभव है कि यह गुफा प्रतिदिन आवाज़ देकर सियार को बुलाती हो। आज उसकी रक्षा या मेरे भय के कारण यह बोल नहीं रही, इसलिए आज मैं ही इसे आवाज़ देकर अंदर बुला लेता हूँ। ऐसा सोचकर शेर ने अंदर से ही आवाज़ लगाई, आ जाओ मित्र, अंदर आ जाओ। शेर की आवाज़ सुनते ही सियार को पता चल गया कि अंदर शेर बैठा है। वह तुरंत वहाँ से भाग गया और चालाकी से अपनी जान बचा ली। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हर समय चौकन्ना और सावधान रहना चाहिए। विपरीत परिस्थितियों में से भी सूझबूझ के साथ निकला जा सकता है। अगली कहानी मेरी अगली वीडियो में देखने के लिए अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे अवश्य बताइएगा। नमस्कार।